अस्सलाम वालेकुम Cooking with seema khan में आज हम बहुत ही फेमस restaurant style recipe बनाएंगे। जब रेस्टोरेंट में हम कभी वेज का ऑर्डर करते हैं तो हमारे दिमाग में दो सब्ज़ी का नाम सबसे पहले आता है, या तो मटर पनीर या तो veg kolhapuri. ये बहुत ही फेमस वेज recipe में इसका नाम जाना जाता है। तो आज हम बहुत ही आसान तरीके से veg kolhapuri बना के तैयार करेंगे। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे सॉरी कहना चाहूँगी क्योंकि बारिश बाहर बहुत तेज़ हो रही है, जिसकी वजह से थोड़ा सा रेसिपी शूट करने में अंधेरा लग रहा है, जिसके लिए मैं माफ़ी चाहती हूँ। रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हमने एक टेबल स्पून ऑयल डाल दिया है। पहले हम एक मसाला kolapuri बना के तैयार करेंगे। दो टीस्पून इसमें साबुत धनिया डाल देंगे और एक टीस्पून हम ज़ीरा डाल देंगे और काली मिर्च के दस से बारह दाने ले लें और चार लौंग ले लें आप और एक तेज़पत्ता हमने डाल दिया है और एक बादियान का फूल डाल देंगे और एक बड़ी इलायची और एक टुकड़ा हमने दालचीनी का ले लिया है। लौंग आप चार दाने ले लें, चार लौंग हमने डाल दिया है और तीन हरी इलायची डाल दी है। इन सबको हमने पैन में डाल दिया है। पैन को हम धीमा रखेंगे, तेज़ मत रखिएगा नहीं तो मसाले जल जाएंगे। अब इसे हमने एक मिनट के लिए फ्राई करना है मसालों को अच्छी तरीके से। इसमें हमने चार कश्मीरी मिर्च भी डाल दी है, इससे हमारी ग्रेवी में कलर बहुत अच्छा आएगा और ग्रेवी गाढ़ी बनेगी। और आठ काजू के टुकड़े हमने डाल दिए हैं। सबको धीमी आंच पे हमें एक मिनट तक फ्राई करना है। अब एक मिनट के बाद इसमें हमने दो टेबल स्पून भर के सूखा नारियल डाल दिया है, जिसे हमने कद्दूकस कर लिया है। इसे धीमी आंच पे हमें फ्राई करना है हल्का सुनहरा रंग होने तक। एहतियात रखिएगा कि नारियल हमारा जलने ना पाए, क्योंकि नारियल बहुत जल्दी जल जाता है, इसलिए गैस की आंच को एकदम धीमा रखिए। अब नारियल हल्का गु, हल्का गुलाबी कलर का हो गया है तो इसे हम थोड़ा सा पानी डाल के इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब सेम पैन में हमने तीन टेबल स्पून ऑयल डाल दिया है। अब इसमें हमने ढाई सौ ग्राम फ्लावर डाल दिया है, छोटे-छोटे टुकड़ों में काट के अच्छी तरीके से धो के छान के डालिएगा, पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। गैस की आंच को मीडियम रखिएगा और दो से तीन मिनट तक गोभी को हमने फ्राई कर लिया है।
अब इसमें हमने 100 ग्राम फरन बीज डाल दी है, जिसे हमने थोड़ा बड़े बड़े टुकड़ों में काट लिया है और एक गाजर को डाल दिया है। फरन बीज को हमने डायमंड शेप में काटा है और एक शिमला मिर्च को हमने क्यूब में काट लिया है। अब सब्ज़ी को डाल के हमें एक से दो मिनट तक फ्राई करना है। अब फरन बीज, गाजर और शिमला मिर्च डाल के भी हमें एक से दो मिनट फ्राई कर लिया है। अब इसमें हमने 100 ग्राम मटर डाल दी है। मटर को भी डाल के एक से दो मिनट तक फ्राई कर लेना है। अब सारी सब्ज़ियाँ अच्छी तरीके से फ्राई हो गई है तो इसे हमने साइड में रख दिया है। गैस पे हमने एक पैन रख दिया है। इसमें हमने आधा कप ऑयल डाल दिया है। अब इसमें दो मीडियम साइज़ की प्याज को हमने चॉप करके डाल दिया है। अब इसमें एक टीस्पून भर के अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। अदरक लहसुन का कच्चापन दूर होने तक हमने इसे फ्राई कर लिया है। अब इसमें हमने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को एकदम बारीक चॉप करके डाल देना है। टमाटर डालने के बाद हमें दो से तीन मिनट तक इसे फ्राई करना है कि टमाटर थोड़े से सॉफ्ट हो जाए। अब टमाटर अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो गए हैं तो जो मसाला हमने kolapuri बना के तैयार किया है इसे डाल देंगे। अच्छी तरीके से साफ़ करके आप डाल दें। जिस जार में हमने इसे पीसा था उसमें हमने आधा कप पानी डाल के अच्छी तरीके से धो के डाल दिया है। अब इसमें हमने हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर डाल दिया है और एक टीस्पून हमने तेज़ वाली मिर्च पाउडर डाल दिया है और हाफ़ टी स्पून भुना हुआ ज़ीरे का पाउडर डाल दिया है और एक टीस्पून हमने किचन किंग डाल दिया है और एक टीस्पून भर के हमने नमक डाल दिया है। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से रखिएगा। अगर आप स्पाइस और ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो मिर्च की क्वांटिटी डबल कर दें, क्योंकि kolapuri बहुत स्पाइसी बनता है। हमारी मिर्च बहुत तेज़ वाली है, इसलिए हमने एक टीस्पून डाला है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से जिस तरीके से तेज़ खाना पसंद करते हैं उस तरीके से आप डाल दें। kolapuri थोड़ा स्पाइसी ही बनता है। अब इसमें हमने दो टेबल स्पून भर के दही डाल दिया है और सबकी अच्छी तरीके से भुनाई कर लेना है तेल के ऊपर आने तक। अब तेल अच्छी तरीके से ऊपर आ गया है, मसाला हमारा भून चुका है, तो इसमें हमने फ्राई की हुई सब्ज़ी डाल दी है। अब सबको अच्छी तरीके से हमने मिक्स कर लेना है। अब इसमें हमने 200 ग्राम पनीर डाल दिया है। हमने फ्रोज़न पनीर का इस्तेमाल किया है। आप कोशिश करें कि फ़्रेश पनीर डालें, क्योंकि फ्रोज़न पनीर ग्रेवी में जाने के बाद टूट जाते हैं। मुझे फ़्रेश पनीर नहीं मिला था बारिश की वजह से, इसलिए मैंने फ्रोज़न पनीर का इस्तेमाल किया है। अब इसमें एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल देंगे।
और तीन टेबल स्पून के करीब हम इसमें फ्रेश क्रीम डाल देंगे। अब इसमें हमने डेढ़ कप पानी डाल दिया है। कोल्हापुरी की ग्रेवी थी, थोड़ी थिक रहती है और ये ठंडी होने के बाद और थिक हो जाती है, इसलिए ग्रेवी आप अपने टेस्ट के हिसाब से रखें जिस तरीके से आपको खाना पसंद है, क्योंकि कोल्हापुरी की ग्रेवी थोड़ी थिक ही रहती है, इस बात का ख्याल रखिएगा। हमने डेढ़ कप पानी डाला है, उसे मीडियम धीमी आंच पे 10 से 12 मिनट के लिए पकने के लिए रखेंगे। हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो सब्जियां बहुत सॉफ्ट हो जाएगी। सब्जियों का क्रंच क्रंच बना रहना चाहिए, इस बात का ख्याल रखिएगा। अब इसके ऊपर हमने थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल के गर्मा गर्म सर्व करेंगे। ये बहुत ही मज़ेदार बनती है, इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाअल्लाह आपको पसंद आएगी। आप इसे गर्मा गर्म पराठे या तंदूरी रोटी या सादी चपाती के साथ भी खाएं, ये बहुत मज़े के बनते हैं। ऊपर से हमने थोड़ा सा पनीर डाल दिया है मैश करके। आप कद्दूकस करके भी पनीर डाल सकते हैं। रेस्टोरेंट में इसी तरीके से सर्व किया जाता है। ये बहुत ही मज़े के बनते हैं, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो लाइक का बटन दबा दें और चैनल को जिन्होंने अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है वो सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाली हर आसान सी रेसिपी की जानकारी आपको पहले मिले। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।